Welcome to the Pathshala. Exam का आपका लास्ट मोमेंट चल रहा है, इस वक्त आप लोगों की तैयारी लगभग कंप्लीट होगी। कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो रही होगी जीके में कि सर मेरा जीके कंप्लीट नहीं हुआ है, मेरा करंट अफेयर कंप्लीट नहीं हुआ है। तो हम लोगों ने बहुत आप लोगों की हेल्प करने की कोशिश की है ताकि आप लोग अच्छा स्कोर कर सको। करंट अफेयर्स एक ऐसा टॉपिक रहा है जिस पर हमने अभी तक कोई बात नहीं की है। करंट अफेयर पे कोई बात इसलिए नहीं की है क्योंकि हमें पता था करंट अफेयर्स पढ़ने का सही समय क्या होता है। ये वो सही समय है, आप सात आठ दिन करंट अफेयर्स पढ़िए और उसको क्या कीजिए, एग्जाम में जाके प्रेजेंट करिए, क्योंकि करंट अफेयर्स अगर पिछले छः महीने से पढ़ रहे होंगे तो भूलता भी बहुत ज़्यादा है। तो मैंने करंट अफेयर पे पिछले छः महीने का जो करंट अफेयर आपका होता है उन सब में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पे लिए हैं, ये बहुत ज़्यादा हैं। मैं क्या कर रहा हूँ कि आपको मॉर्निंग में 10 बजे शेड्यूल किया है मैंने इन वीडियोस को, ये पहला लेक्चर आपको मिल रहा होगा और सारे लेक्चर मैंने बना दिए हैं, और दूसरा शाम को 8 बजे शेड्यूल्ड होकर मिलेगा। आप इन वीडियो लेक्चर्स को देखना मिस मत कीजिएगा, ये 10 से 15 मिनट की वीडियोज़ होगी, दो की दोनों, इससे ज़्यादा लंबी नहीं होगी। मैं छोटी वीडियोज इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप एक बार सुनो और सुनने के बाद आपको वो थोड़ा सा जहन में चला आए। अगर वीडियोज़ मैं लंबी बना दूंगा लाइक एक घंटे की, दो घंटे की एक बार में ही, तो आप उसको पूरी तरीके से सुन भी नहीं पाओगे और अपने से पढ़ने की कोशिश करोगे पीडीएफ लेके, तो उसमें क्या होता है ना कि खुद से पीडीएफ पढ़ने के बाद जो आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है तो वो इंटरमिक्स होने लगता है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको ये चीज़ें लास्ट मोमेंट में इंटरमिक्स ना होने दो, क्योंकि मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि रिवाइज कीजिए, रिवाइज कीजिए। तो ये भी इसी पैटर्न पे मैं फ्रेम करने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक बार आप सुबह 10 मिनट के लिए देखो, इसको रट्टा बिल्कुल मत मारो, सुनो, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा। एक्सप्लेन करने से क्या होता है, दिमाग में बस जाता है। तो आपको क्या करना है, इसका कोई वीडियो लेक्चर मिस नहीं करना है। 10-15 मिनट बहुत ज़्यादा होता नहीं है, 10-15 मिनट आप डेली, मतलब सुबह 10-15 मिनट और शाम को 10-15 मिनट। तो मैं टाइम बता दे रहा हूँ 10 और 8 बजे। इस वक्त आप कोई भी और वीडियोज मत पढ़िएगा, रिवीजन सब लोग जो है 10-15 मिनट छोड़ के और किसी टाइम पे शेड्यूल कर लीजिए अपना। तो इन दोनों समय पे मेरे जो है ये वीडियो लेक्चर्स आप सुन लीजिएगा, एक भी वीडियो लेक्चर मिस मत कीजिएगा। करंट अफेयर्स के सारे क्वेश्चन इसी में कवर हो जाएंगे, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चन लिया है और इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है जो एसएससी में पूछते नहीं है, बैंक में पूछते हैं, तो मैंने कवर दोनों किया हुआ है। मैं यहाँ पे बताता चलूंगा कौन सा क्वेश्चन एसएससी पूछती है, कौन सा क्वेश्चन बैंक पूछती है। तो आपको ध्यान से क्या करना है, इन सारे के सारे वीडियो लेक्चर को अटेंड करना है, सुनना है। और मैं दोनों ग्रुप में जो है, जो इंग्लिश वाला ग्रुप है और जो मैथ वाला ग्रुप है, उन दोनों ग्रुप में और वीडियो के नीचे जो है 4 तारीख को आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। तो उस पीडीएफ को आपको डाउनलोड कर लेना है, डाउनलोड करके उसका प्रिंट निकाल लीजिएगा। जब एग्जाम आप देने जाते हो तो एक डेढ़ घंटे पहले सेंटर पे पहुंचते हो, तो वहाँ आप लोग मैथ और कुछ और कुछ रिवाइज, रिवाइज कर रहे होते हो, तो वो सब रिवाइज करने का वो सही समय नहीं होता है। उतने समय आप करंट अफेयर्स जो आपने ये पढ़ रखा है, जो अभी आप देखोगे, उसको रिवाइज कीजिएगा। और ये 3-4 क्वेश्चन क्या होते हैं ना, वहाँ पर जाके कन्वर्ट हो जाते हैं। तो मैं लगभग वो सारे क्वेश्चन ले लूंगा जो एसएससी पूछ सकती है। तो चलिए बगैर देर किए हुए आ, हम समझते हैं करंट अफेयर्स के क्वेश्चन को। ये सारे के सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के फॉर्म में है। मैंने ज़्यादा डिटेल में इसलिए बात नहीं की क्योंकि डिटेल में आपको पढ़ने की जरूरत ही नहीं होती SSC CGL के लिए। ऊपर ऊपर पूछता है, आप ऊपर ऊपर पढ़िए, कीवर्ड थोड़ा सा पढ़ लीजिए, वहाँ पे वो कीवर्ड ही आपको देख के समझ में आ जाएगा, अच्छा कहीं पढ़ा था, तो वो क्वेश्चन आप टिक ऑप्शन देख के आप आसानी से मार सकते हो। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले Which country has become the first country to seize FM radio broadcasting? कौन सी ऐसी पहली कंट्री है जो सीज की है रेडियो ब्रॉडकास्टिंग को? वो है नॉर्वे। तो याद रखना है आपको कि एफएम रेडियो ब्रॉडकास्टिंग को जो है सीज किया है नॉर्वे ने, यह पहली कंट्री है। Which state recently launched India's first student startup? ध्यान रखिएगा India's first student startup and innovation policies, ये गुजरात ने स्टार्ट किया है। गुजरात जो है आप ऐसे याद रख सकते हो कि मोदी जी का गढ़ है, तो स्टूडेंट के लिए वो आजकल बहुत कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ से आप याद रख सकते हो कि India's first student startup and innovation policy जो है गुजरात में स्टार्ट की गई है। नेक्स्ट है with which country India signed a MOU. MOU होता है एक तरीके का समझौता कि दो देश आपस में समझौता करते हैं कि हम इस फील्ड में काम करेंगे और एक नियम कानून के तहत काम करेंगे। आप सिर्फ सिंपल भाषा में इसको समझो। और ये सेक्टर कौन सा है? एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर है। ध्यान रखिएगा एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर है। तो बहुत सारे सेक्टर में अलग-अलग कंट्रीज के साथ इंडिया ने एमओयू साइन किया है। तो आपको क्या करना है, ध्यान रखना है कि एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर ये केन्या के साथ किया गया है। तो एग्रीकल्चर एलाइड सेक्टर केन्या के साथ किया गया है। तो ये जो क्वेश्चन मैंने अभी तक डिस्कस किए हैं ये एसएससी पूछ सकती है। With which country India signed MOU on cyber security? इस पे साइबर सिक्योरिटी का जो मसला है उसमें यूएसए के साथ इसने जो है एमओयू साइन किया है। नेक्स्ट है prop tiger dot com tied up. Prop tiger dot com किसके साथ इसने टाई अप किया है, किस लिए? Online portal to form largest online realty firm. Online realty firm, largest online realty firm बनाने के लिए प्रॉप टाइगर डॉट कॉम ने किसके साथ टाई अप किया है? ये किया है हाउसिंग डॉट कॉम के साथ। ये जो क्वेश्चन है इस पे एसएससी के पूछे जाने के सिर्फ 10% चांसेस है। तो आपने एक बार सुन लिया है, अगर आपको याद रहेगा तो याद रह जाएगा कि हाउसिंग डॉट कॉम का प्रॉप टाइगर डॉट कॉम के साथ जो है टाई अप हुआ था और किस फील्ड के लिए, किस चीज के लिए हुआ था, लार्जेस्ट ऑनलाइन रियल्टी फर्म बनाने के लिए। नेक्स्ट है when is national youth day. Youth day कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को मनाया जाता है। और किसकी बर्थ यूनिवर्सिटी के लिए मनाया जाता है? स्वामी विवेकानंद के लिए मनाया जाता है। तो ये दो चीजें आपको याद रखने की जरूरत है, एसएससी इस पे क्वेश्चन बना सकती है। नेम द सेकेंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। इस पे एसएससी किसी ना किसी सेट में क्वेश्चन जरूर बनाएगी। Name the second of the Scorpene class submarine that was launch at in Mumbai in January 2017 for sea trial. Sea trial के लिए जो है स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन जो है मुंबई में लॉन्च की गई थी जनवरी 2017 में। ये सेकंड थी, याद रखिएगा, फर्स्ट नहीं है, सेकंड है। उसका नाम पूछा गया है, इसका नाम है I N S, I N S Kanderi. अब आपको देखिए आईएनएस कावेरी है, नर्मदा है, काहरी, इस तरीके का आपको ऑप्शन दिया रहेगा। तो आईएनएस, आईएनएस सब में रहेगा, लेकिन क्या आपको याद रखना है, कांदेरी याद रखना है आपको, ये याद रहेगा। और ये याद रखना है कि सेकंड स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है। क्या है? सेकंड स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है। जगह क्या है? मुंबई है। और कांदेरी, ये आपको कीवर्ड्स याद रखने हैं, इस पे एसएससी क्वेश्चन पूछ सकती है।
नेक्स्ट है Barack Obama award with presidential medal of freedom, ये किसको मिला था? ये मिला है जॉन बिडेन को। ये पता है एक्चुअली ये यूपीएससी पीसीएस वगैरह एग्जाम में पूछती है या रेलवे वगैरह एग्जाम में पूछ सकती है। एसएससी इन पे क्वेश्चन कम बनाती है, तो इनको एक बार आप सुन लीजिएगा, लेकिन फोकस इन क्वेश्चंस पे कीजिए। नेक्स्ट है who was appointed as the chief executive officer, CEO की टाटा टीसीएस इसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में टीसीएस, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, इसका सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है? ये एसएससी बिल्कुल भी नहीं पूछेगी। राजेश गोपीनाथन को जो है अपॉइंट किया गया है। ये बैंक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बैंक में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एसएससी ने अगर पूछ दिया तो बड़ी बात हो जाएगी। Who was appointed as the chairman, Tata Sons का चेयरमैन किसे अपॉइंट किया गया है? इस पे भी क्वेश्चन पूछने के एसएससी के कम चांसेस होते हैं, सब बैंकिंग वाले क्वेश्चन है, लेकिन आप एक बार सुन लीजिए ताकि अगर आ गया क्वेश्चन बाय चांस तो आप कर पाएँ। नटराजन चंद्रशेखरन ये नाम है, एक तो यार साउथ इंडियन नेम और मेरा प्रोनाउंसिएशन। जुबिलेंट फूड वर्क, इन्होंने किसको जो है सीईओ अपॉइंट किया है? देखते हैं इसको। ये नाम है इनका प्रतीक पोटा। प्रतीक पोटा को इन्होंने जो है सीईओ, सीईओ अपॉइंट किया है। ये भी बैंक में पूछ सकती है, एसएससी के पूछने जाने के चांसेस कम होते हैं। इस तरीके के जो सीईओ वाले क्वेश्चंस होते हैं, अगर बहुत ज़्यादा नेशनल लेवल की इंपॉर्टेंस रखता है तो, तो पूछा जाता है, अदरवाइज अगर उनका नेशन में कोई मतलब इस तरीके का रोल है डिफेंस सेक्टर साइड पे, तब एसएससी क्वेश्चन पूछती है, अदरवाइज ये क्वेश्चंस बैंक में पूछे जाते हैं। Which country successfully test fire guided Pinaka rocket, अब ये है, इस पे किसी ना किसी सेट में क्वेश्चन जरूर आएगा, मैं बता दूँ। पिनाका रॉकेट फायर गाइडेड, आपको ये कीवर्ड्स याद रखना है कि किस कंट्री ने सक्सेसफुली इसका टेस्ट किया है, इंडिया ने किया। अब ये नहीं पूछेगा, पूछेगा इंडिया ने जो है जो टेस्ट किया है जिस रॉकेट का उसका नाम क्या है, जो फायर गाइडेड रॉकेट है वो क्या है, या फिर पूछ सकता है कि पिनाका क्या है, ऑप्शन में दे देगा फायर गाइडेड है। तो आपको ये कीवर्ड्स याद रखने हैं, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट है which country agreed to provide 1 trillion yen aid package to the Philippines. Philippines को जो है 1 ट्रिलियन एन देने का जो है कौन सहमत हुआ है? तो एन जैसे है तो एन आपको पता होना चाहिए कि जापान की जो है मुद्रा होती है, तो इसका ऑप्शन पता चल जाएगा। फिलीपीन भी याद रखना पड़ेगा कि इसको दिया था, फिलीपीन को दिया था। चांसेस कम है लेकिन पूछ भी सकती है। Artificial intelligence startup Maluuba was acquired by which technology giant, कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस था, जो एक स्टार्टअप है मलूबा जिसका नाम था, वो किसने एक्वायर किया इसको, किस टेक्नोलॉजी जाइंट ने एक्वायर किया? माइक्रोसॉफ्ट ने एक्वायर किया। इस पे क्वेश्चन बनाने के थोड़े बहुत चांसेस हैं। Name the former MRF. MRF के एक डायरेक्टर हैं जिनका निधन हो गया, उनका नाम है के एम फिलिप। इस पे जो है पीसीएस वगैरह पे इस पे क्वेश्चन बनते हैं, एसएससी नहीं बनाती इन पे क्वेश्चन, बैंक में बनते हैं, पीसीएस में बनते हैं, एसएससी में बनने के इनके चांसेस कम होते हैं। Name the Indian actor who was honoured by the US embassy to acknowledge his immense contribution to the Indian usage US ties on tuberculosis. आपको ये वर्ड याद रखना, कीवर्ड ट्यूबरकुलोसिस में जो है कंट्रीब्यूशन, इमेंस कंट्रीब्यूशन के लिए एक्नॉलेज किसने किया था? अमिताभ बच्चन जी ने किया था। आपको बस ये कीवर्ड्स याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर पूछा जा सकता है एसएससी में क्वेश्चन, इस तरीके के एसएससी क्वेश्चन पूछती है। नेक्स्ट है फोर्थ इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल, ये पूछ सकता है, चांसेस है। बैंकिंग पीसीएस इसमें पूछता है, पीसीएस में बहुत ज़्यादा चांसेस पूछने के, लेकिन SSC CGL में कम चांसेस है। न्यू दिल्ली में काइट फेस्टिवल जो स्टार्ट हुआ था इंटरनेशनल, वो न्यू दिल्ली में हुआ था। Which state won Ranji trophy, ये पूछा जा सकता है। Which state won Ranji trophy final for the first time? Gujarat. Gujarat ने जो है रणजी ट्रॉफी का जो फाइनल फर्स्ट टाइम में जीत, मतलब फर्स्ट पहली बार जीता गुजरात ने। The first edition of A B U international television dance festival held in, ये, ये, ये चांसेस है थोड़े बहुत पूछे जाने के, ये हैदराबाद में हुआ था, तो आपको कीवर्ड याद रखना है। A B U international television dance festival कहाँ पे हुआ था? ये फर्स्ट एडिशन है, हैदराबाद में हुआ था। एसएससी पूछ सकती है इस पे क्वेश्चन। नेक्स्ट है, अब यहाँ पे फिर एक है कि 300 रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ये एमओयू किसके साथ साइन किया गया है? श्रीलंका के साथ साइन किया गया है, इस पे एसएससी क्वेश्चन पूछ सकती है। सॉरी 300 नहीं है, 3000 है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए किसके साथ एमओयू साइन किया गया है? श्रीलंका के साथ। नेक्स्ट है, in which scheme digital Dakiya scheme inaugurated, in which scheme digital Dakiya scheme inaugurated, actually state होगा यहाँ पे, मध्य प्रदेश में होगा। In which state digital Dakiya scheme inaugurated, Madhya Pradesh में डिजिटल दकिया, तो मध्य प्रदेश में क्या स्टार्ट किया जाता है? डिजिटल दकिया। तो आपको ये चीज याद रखना, ये क्वेश्चन पूछ सकती है SSC CGL में, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। Which film won the best award sixty second Jio Filmfare award 2017, दंगल ने जीता था, इस पे क्वेश्चन बना सकती है। तो जो एसएससी क्वेश्चन बनाती है बेसिकली करंट अफेयर से, वो दो तीन सेक्टर से होती है। एक तो डिफेंस से होती है, क्रिकेट वगैरह से होती है, स्पोर्ट्स से होती है, नेशनल इंपॉर्टेंट की कोई इशूज है तो होती है। इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट की इशूज थोड़ा कम पूछती है, नेशनल इंपॉर्टेंट की इशूज थोड़ा ज़्यादा पूछती है। अब बात करें कि किसको बेस्ट एक्टर इसमें मिला था 2017 के जियो फिल्म फेयर अवार्ड में, आमिर खान को, और जो एक्ट्रेस थी वो आलिया भट्ट थी जिनको अवार्ड मिला हुआ था। अब एक और यहाँ पे क्वेश्चन है जो मैं बोलूंगा कि इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा, किसी ना किसी सेट में जरूर पूछा जाएगा। ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिवनेस, इसमें जो है भारत की रैंकिंग क्या है? 92 सेकेंड, और पहली किसकी है? स्विट्जरलैंड की। तो ये दोनों चीजें आपको याद रखनी पड़ेगी, इस पे क्वेश्चन बना सकती है एसएससी, किसी ना किसी सेट में पक्का रखेगी जरूर। नेक्स्ट नीचे है, according to oil ministry India's fuel consumption to hit in 2016-17, 2016-17 में कितना कंजप्शन होगा? 200 मिलियन टन्स, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछ सकती है एसएससी। नेक्स्ट है bioinformatics apps depict and neuron was launch by which organisation, ये बायो इंफॉर्मेटिक्स एप्स ये किसने लॉन्च किया था? सीडैक, नाम क्या है? सीडैक, याद रखिएगा, एसएससी इस पे क्वेश्चन बना सकती है, चांसेस है थोड़े बहुत। First ever Asia Pacific Broadcasting Union dance festival concluded in, कहां पे कंक्लूड हुआ था ये Asia Pacific Broadcasting Union dance? ये हैदराबाद में हुआ था।
कम चांसेस है पूछने के, पर बाय द वे अगर पूछ दिया तो आप क्या ही कर सकते हो, क्वेश्चन अगर पढ़े नहीं होगे तो गलत हो जाएगा। Which telecom operator launches mobile TV services Ditto TV? यार डिटो टीवी किसने स्टार्ट किया है मोबाइल टीवी सर्विसेज का? वो बीएसएनएल ने स्टार्ट किया है। क्वेश्चन बनने के थोड़े बहुत चांसेस है इस पे। Name the astronaut last man on the moon who died recently. Last man on the moon जो अभी जिनका निधन हुआ रिसेंटली, उनका नाम है यूजीन कार्नन। तो ये याद रखिएगा, एसएससी इसको पूछ सकती है, पीसीएस वगैरह में इसके पूछे जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। नेक्स्ट है, who of the following appointed as regional head of HSBC? HSBC का जो रीजनल हेड है किसे बनाया गया है? संदीप उप्पल को बनाया गया है। इसके भी पूछे जाने के बहुत ज़्यादा कम चांसेस है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बैंक वगैरह में पूछ सकती है। PM Narendra Modi inaugurated Raisina dialogue, ये पीएम मोदी ने जो है रायसीना डायलॉग जो स्टार्ट किया था वो कहाँ पे स्टार्ट किया था? ये न्यू दिल्ली में स्टार्ट किया था, तो याद रखिएगा। इस पे भी बहुत चांसेस कम है कि पूछा जाए। Which state government announces series of welfare measure for army personnel? किस स्टेट गवर्नमेंट ने सीरीज ऑफ वेलफेयर अनाउंस किया है? सीरीज ऑफ वेलफेयर मेजर, ध्यान रखिएगा keyword series of welfare measure for army personnel. Telangana, कौन सा स्टेट है? तेलंगाना स्टेट है। इसके भी चांसेस कम है, लेकिन आर्मी पर्सनल वगैरह से, डिफेंस डिफेंस से जिस भी तरीके की क्वेश्चन बनते हैं वो हमेशा पूछे जा सकते हैं, तो याद रखिएगा ये keyword series of welfare measures for army personnel, Telangana, Telangana state है जिन्होंने स्टार्ट किया। Who won the 2016 T S Eliot prize for poetry, इस पे चांसेस है क्वेश्चन बनने के। Who won the 2016 T S Eliot prize for poetry? Jacob Polley, Jacob Polley ने जीता है 2016 का T S Eliot prize poetry के लिए। तो इसमें उलट फेर करके जो है क्वेश्चन बनाया जा सकता है, तो सारे कीवर्ड्स आपको एक बार समझने पड़ेंगे कि 2016 में टी एस इलियट प्राइज था, किसके लिए था? पोएट्री के लिए। जीता किसने? जैकब पॉली ने। नेक्स्ट है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, who won the fifteenth edition of the Delhi international chess tournament? Delhi international chess tournament, इसके चांसेस कम है कि पूछे, क्योंकि अगर यही अगर नेशनल लेवल पे खेला जाता, इंटरनेशनल के लेवल पे खेला जाता और किसी ने जीता होता तो पूछा जाता। नाम याद रख लीजिएगा, फारूक अमनातव, ये नाम था उनका। तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेस इंपॉर्टेंट एक तरीके से, लेकिन बैंक वगैरह में या पीसीएस एग्जाम में इस पर को पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, the GST council decided to roll out, कब रोल आउट करने का गुड एंड सर्विस टैक्स का जो जीएस काउंसिल ने डिसाइड किया था वो 1 जुलाई 2017 को। ये लगभग डेट सभी को पता होगी, नॉर्मली बहुत चर्चे में रही है, इंपॉर्टेंट है, पूछ सकती है। India science financing agreement, financing agreement जो है साइन किया है वर्ल्ड बैंक के साथ नागालैंड हेल्थ प्रोजेक्ट के लिए। उसकी वर्थ कितनी थी? 48 मिलियन थी। ये पूछ सकता है क्योंकि वर्ल्ड बैंक का मसला है नागालैंड के लिए हेल्थ प्रोजेक्ट, नागालैंड के हेल्थ प्रोजेक्ट के लिए जो है 48 मिलियन का जो एग्रीमेंट वर्ल्ड बैंक के साथ जो है साइन किया है इंडिया ने। तो अब समझिए कि आपको क्या-क्या इसमें याद रखना है कि इंडिया का किसके साथ जो है, अ, एग्रीमेंट हुआ है, वर्ल्ड बैंक के साथ हुआ है, नागालैंड हेल्थ प्रोजेक्ट के लिए हुआ है, और जो वर्थ क्या है 48 मिलियन होगा। तो बस आप एक बार सुन लीजिए सही से, बस आपको याद रह जाएगा। Who of the following has been appointed as president of European Parliament, ये पूछ सकता है। एंटोनियो रेजानी, ये नाम है उसका, तजानी, एंटोनियो तजानी, तो ये नाम है एंटोनियो तजानी। तो दो तीन बार आप पढ़िएगा, एंटोनियो तजानी, एंटोनियो तजानी किस लिए है, प्रेसिडेंट है कहाँ के, यूरोपियन पार्लियामेंट के हैं। प्रेसिडेंट किसके हैं, यूरोपियन पार्लियामेंट के हैं, एंटोनियो तजानी। नेक्स्ट है, who of the following inducted into Legends Club Hall of Fame recently in January 2017? Sunil Gavaskar, Kapil Dev, Dilip Vengsarkar, Ravi Shastri. Kapil Dev को तो आप याद रख लीजिएगा, Legend Club Hall of Fame, Legend Club Hall of Fame, ये आपका कीवर्ड है। ये कौन बना है, कपिल देव, कपिल देव, कपिल देव, याद रह जाए, कपिल देव का नाम सबकी जुबान पे ही रहता है। तो बस आपको Legend Club Hall of Fame ये कीवर्ड याद रखना है। जैसे जो हिंदी के स्टूडेंट है, हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट है, उनको ये प्रॉब्लम होगी कि सर ये इंग्लिश में है, सर ये इंग्लिश में है, तो आप इसमें कीवर्ड्स पढ़ लीजिएगा एक दो बार, क्योंकि जो आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलता है वो बाईलिंगुअल रहता है, तो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, तो आप इंग्लिश वाला भी देख के, कीवर्ड देख के आप आसानी से कर सकोगे। नेक्स्ट है, which Indian firm tied up with Russian petrochemical giant Sibur to set up South Asia first butyl rubber halogenation unit at Jamnagar in Gujarat. नाम है रिलायंस इंडस्ट्री। तो याद रखिएगा कि आजकल रिलायंस इंडस्ट्री बहुत ऊपर उठ रही है। अब आपको क्या करना है, इंडियन फर्म तो पता चल गई रिलायंस इंडस्ट्री, अब आपको कीवर्ड याद रखना है, रसिया के साथ petrochemical giant Sibur to set up with South Asia first butyl rubber, ये, ये, ये वर्ड आपको याद रखना है, butyl rubber halogenation unit Reliance Industries ने साइन किया है। नेक्स्ट है, Union Petroleum Ministry launches petroleum awareness programme, नाम क्या है उसका, सक्षम 2017। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है आपका, सक्षम 2017। Union Petroleum Ministry launches, Union Petroleum Ministry ने क्या लॉन्च किया है, पेट्रोलियम अवेयरनेस प्रोग्राम। क्या लॉन्च किया है, पेट्रोलियम अवेयरनेस प्रोग्राम। इसको इस तरह भी पूछ सकती है, पेट्रोलियम अवेयरनेस प्रोग्राम किसने लॉन्च किया है, तो पेट्रोलियम, यूनियन पेट्रोलियम मिनिस्ट्री, ध्यान रखिएगा यूनियन पेट्रोलियम मिनिस्ट्री, और नाम क्या है प्रोग्राम का, सक्षम 2017। नेक्स्ट है, the world's biggest cricket stadium will come up in which state. कहाँ पे दुनिया का सबसे ज़्यादा बड़ा, मतलब सबसे बड़ा स्टेडियम बनेगा, गुजरात में बनेगा। ध्यान रखिएगा गुजरात में सबसे बड़ा स्टेडियम बनने वाला है।
नेक्स्ट है Pinakin mobile app was launched by which state tourism department to boost tourism. ये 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 पूछा जा सकता है, टूरिज्म का जब भी क्वेश्चन आता है तब SSC CGL उससे पूछ सकती है। तो किस स्टेट ने जो है मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, नाम है पिनाकिन। क्या नाम है, नाम भी याद रखिएगा, पिनाकिन। और तमिलनाडु ने, तमिलनाडु ने टूरिज्म को बूस्ट करने के लिए पिनाकिन मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। Name the Indian professor who pioneered the work on black holes and died recently. India का कौन ऐसा प्रोफेसर है जिसने जो अग्रणी रहा है ब्लैक होल पे वर्क करने के लिए और जिनका निधन अभी तुरंत हुआ है, ये पूछ सकती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीवी विश्वेश्वरा, नाम क्या है? CV Visvesvara. How many children have been selected for the 2016 national bravery award, ये भी पूछ सकती है, नेशनल इंपॉर्टेंट का क्वेश्चन है, 25। ध्यान रखिएगा ये कीवर्ड। तो अभी मैं ये 50 क्वेश्चन ले रहा हूँ, बाकी के क्वेश्चन मैं नेक्स्ट लेक्चर में जो आपको 8 बजे मिलेगी उसमें मिल जाएगा। तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चन है, तो मैं लगातार इसको अपलोड करूंगा, क्योंकि मैंने अपलोड किया, मैं जैसे ही आपको ये वीडियो मिलेगी तब तक वो सारे के सारे वीडियोस बन चुके होंगे और शेड्यूल्ड होंगे। तो ध्यान रखिएगा, ये आपको मॉर्निंग में 10 बजे एग्जैक्ट टाइम पे पब्लिश होके मिलेगा और शाम को 8 बजे पब्लिश होके मिलेगा। वीडियो सारा अपलोड हो गया होगा जब तक आपको पहला पार्ट मिलेगा। तो आपको हर पार्ट देखना है और पीडीएफ लास्ट पार्ट के साथ आपको एक साथ मिल जाएगी, आप उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं चाहूँ तो पीडीएफ आपको पहले दे दूँ, लेकिन पीडीएफ इसलिए नहीं दे रहा हूँ ताकि मैं चाहता हूं कि एक बार आप सुन ले। 10 से लेके 15 मिनट तक का वीडियो है, इससे ज़्यादा ये नहीं होगा। अभी मैं पहले मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर रहा हूं तो वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो जाए, अदरवाइज सारी वीडियोज छोटे-छोटे होंगे। सो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।